हालो फ्रेंट्स वेलकम बैक तो मैं चैनल दिवया बेबी लाइफ आप आप सब बहुत अच्छे से होंगे और आपकी गरब वस्ता भी बहुत अच्छे से चल रही होगी साल का अंतिम और दूसरा चंद ग्रहन लगने वाला है आज रात को जी हां आज रात को लगने वाला है चंद ग्रहन जो की शर्द पूनिमा के दिन दिन शनिवार यानि की आज पढ़ने वाला है पहले भी मैं वीडियो डाल चुकी हूं ग्रहन के उपर बट बहुत सारे आपके मन के कोशन है उन सबी के जवाब इस वीडियो के तुरू आपको मिलने वाले हैं अगर आप गरब बच्चे को कोई भी शारिरिक रूप से प्रॉबलम ना हो हर कोई मा यहीं चाहेगी कि मेरा बच्चा हेल्दी हो ठीक हो कोई उसे दिक्कत परिशानी ना हो तो अगर आप चैनल पे नहीं है तो प्लीज पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर प्लीज वीडियो को लाइक करना भूल जाते हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दो और कमेंट बॉक्स में जरूर लिखे इसके साथ मैं बताऊंगी कि कौन सी वो दो राशियां है जिनको पुत्र प्राप्ती हो सकती है क्योंकि जो यह ग्रहन लग रहा है यह शर्द पू जो जो बन रहे हैं तो वीडियो को पूरा वाच कर रिएगा मैं आगे आपको बताऊंगी कौन सी वो दो राशियां है तो पहले बात करते हैं क्या-क्या शावधानी रखनी है और चन्द गहन का ताइम क्या है तो पहले तो चन्द गहन का टाइम है रात में 1 बचके 5.00 मिन बीस मिनट की बात है आप इस चीज को ध्यान से सुने एक गंटा उनीस मिनट का ग्रहन है तो अराम से निकल जाएगा टाइम आपने ग्रहन के टाइम सोना नहीं है सिरफ भगवान का नाम जबना है कोई भी घर का काम कैंची चाकु सूरी कुछ भी यूज नहीं करनी है उस टा मन की शुद्धी यानि मन में अच्छे विचार लाने है और सिरफ भगवान का ही नाम जपना है उस टाइम पर तो ग्रहन स्टार्ट है रात के एक बच के पांच मिनट पर समापती है दो बच के चौबिस मिनट पर जब ग्रहन स्टार्ट हो तो कोई भी नकारत्मक शक्ति द जब ग्रहन स्टार्ट हो तो कभी भी काला कपड़ा नहीं दारन किया जाता तो अगर आप काले कपड़े पहने हो तो उस कपड़ों को आप निकाल के दूसरे कपड़े पहने अप हो सकते तो जब तक डिलीवरी नहां उन कपड़ों को दुबारा से मत पहनिएगा हमारे ही तो उस कपड़ों को दान कर दिया जाता जो कि ग्रहन काल में पहना जाता है बट आप दान नहीं करना चाहते तो उन कपड़ों को कोशिश करें कि आप आफ्टर डिलीवरी ही दुबारा से पहने उससे पहले ना पहने अब टाइम है एक बच के पांच निनर जब चंद ग्र चाहिए जाता है तो सूता काल उसको बोलते तो सूता काल आज शाम को तेसकाल लग जाएगा कई चद सो तेकाल लगेगा तो आपको घर से बाहर नहीं कर नशुड़ना नहीं करना है कोई भी चूवी करें कसारे के तीक बाना सकतेघों निने काम नहीं सब्सक्राइब साड़ कोई आले कोईय पाया हूँ चुबने भाला उसको निकाल दे सूतक काल चार बजे से स्टार्ट है और हो सके तो जो भी आप खाना बनाओ जैसे सबजी दाल रोटी दूद तो आज सबसे पहले मेरी वीडियो अगर आभी देख रहे हूं तो आप फड़ा फड़ तुलसी के पते तोड़ के लाओ तुलसी के पते अभी तोड़ लीजे क्यो और जब रात में आप सो आपने कमरे में पानी की बॉटल रखो आपको प्यास लगेगी तो पानी पी सकते हो उस पानी में भी तुलसी का पता सूतकाल से पहले ही डाल दीजिए क्योंकि शूतक काल के बाद अगर तूलसी का पता डालो गए तो उसका कोई फायदा नहीं है क शोसे नगा उकारत्म शक्तियों का परभाव उस खाने पानी में पाड चुका है तो उससे पहले ही आप यहां करतोगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगी थे मैं अथी चार बजे से नारेल मगालो, गेरू मगालो, वो अभी ही मगालो, वीडियो देख रहे हो ना, तो तुलसी के पत्ते पहले तोड़ लीजिए, और साथ ही साथ मार्केट से नारेल ले आईए, अब इनका करना क्या है, जब ग्रहन स्टार्ट हो तो अपने पूरे पेट पे उस पूरे पेट पर अच्छे से कवर कर लेना है, ताकि जब ग्रहन पड़े तो आपके बच्चे पर उन किर्नों की कोई भी नकारत शकती ना पड़े, जब ग्रहन स्टार्ट हो उसे पहले ही काम करना है, गेरू पूरे पेट पर लगा लेना है, दूसरा वो जो नारेल मगाया पूजा वाला उसको अपने पासी रखना है, पूरी रात पड़े रहने देना है, जब ग्रहन खटम हो तो उसको किसी बहते पानी में छोड़ाना है, तो रात में दो बस के चौबश मिनट पर ग्रहन खटम होगा तो वो कहां लेके जाओगे नारेल, तो जब सूब आप इसके बाद अन का दान करना है किचन में ऐसा नहीं कि पूजा करके खाना फटा फट बनाया पहले अन का दान करो चावल चीनी आटा जो भी दान करना किसी गरीब को दान कर दो और जब दान करने जाओगे वह अन तो साथ ही नारेल लेकर जाना उसको बहते पानी में पर आजाना है चाहेव का सेवन चाल का राद का बचा बचा उनने हमाचेन ल को लुखिह कोई बनाना है खाल आपने इंस्टा कोई बीट उनना बनाए कि खातम हो जाए या आज गता ऐसा नाओ की खाना झाल भासी तो समझ गया है वे भाट खा एक बाना हो कोई दिक्कत नहीं है तो यह दोर रहना है इसका यूज करना है लोही की अबना पिर नहीं चूननी है नहीं उगलियों को चथा तोड़ने मारोगने नील्स नहीं क भूलोना अब बन रहे हैं नो यह दन की प्रूरापती है घन राप्ति के लिए धन की प्रापती भी है तो ऐसे कुछ भी फैमिली मैंटर में आसपडोस में एकर कोई बात होती है तो ज़्यादा गुस्सा नहीं दिखाना है वरका बढ़ सकता है संतान प्राप्ति के बहुत ज्यादा संजोग है इसके साथ मकर राशी के भी संतान प्राप्ति के बहुत ज्यादा योग बन रहे हैं आपकी आर्थिक स्तिती बहुत अच्छी होने के संजोग है और आपको संतान में पुत्त प्राप्ति के बहुत ज्यादा योग बन रहे हैं यह जो चंद्र ग्रहन है लक्ष्मी माता इसमें बहुत जादा धन बरसाती है तो अगर जिनको भी आर्थी कोई प्रॉब्लम है या आप बहुत जादा जैसे अच्छी इंकम है बट आपका पैसा बचता नहीं है पैसा खर्च हो जाता है कभी दवाई में कभी किसी काम में तो चैनल पे नहीं हो तो प्लीज चैनल को जरूर सस्क्राइब करिएगा अगर आप चाहते हो कि मेरी आर्तिक स्तिति सही हो जाए तो यह काम जरूर करेगा जब सुबा उठोगे तो लक्ष्मी माता के आगे दीब जरूर जलाएगा और एक चांदी का सिक्का रखके उसकी पू झाल झाल